आज मैं मिठाई की एक ऐसी recipe आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो घर में रखे कुछ सामान से ही हम बनाकर तैयार करेंगे और बेहद ही सॉफ्ट दानेदार हमारी ये मिठाई बनकर तैयार होगी। और बनाना बेहद ही आसान है, एक बार अगर आप इसको खा लेंगे तो बार बार बनाएँगे। तो recipe को जानने के लिए प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें। और फ्रेंड्स, आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe बनाना। इस मज़ेदार सी मिठाई को हम रोटी से बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर छः रोटियाँ ले ली हैं। ये लंच के बाद रोटियाँ बच गई थी। अक्सर लंच और डिनर के बाद रोटियाँ बच ही जाती हैं, तो मैंने लंच से बची हुई छः रोटियाँ ले ली हैं। अब सबसे पहले हमने क्या करना है, एक कढ़ाई में ले लेना है Desi ghee. आप ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन Desi ghee में ये मिठाई हेल्दी भी रहेगी और टेस्टी भी बनेगी। तो घी हमारा गर्म हो चुका है। अब एक एक रोटी हम इस घी में डालकर बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। बढ़िया सा गोल्डन क्रिस्पी होने तक हमने रोटी को फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स, हमने एक या दो दिन पुरानी रोटी नहीं यूज़ करनी है। मैंने लंच से बची हुई रोटियां ली हैं और अब पाँच बजे का टाइम है, तो ज़्यादा पुरानी रोटियां यूज़ ना करें। अब ये देखिए फ्रेंड्स, एक रोटी हमारी गोल्डन क्रिस्पी हो चुकी है। अब इसको हमने निकाल लेना है प्लेट में। अब बाकी की सारी रोटियां भी हमने इसी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेनी है। बेहद ही टेस्टी डिलीशियस ये मिठाई बनकर तैयार होती है। अगर एक बार आपने ये बनाकर खा ली तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। और बहुत सारी चीज़ें भी हमें इसको बनाने के लिए नहीं चाहिए, एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स कुछ भी हमने बाहर से नहीं लाना है। तो सारी रोटियां हमने फ्राई कर ली है। अब हम इनको रख देते हैं थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाने के बाद हम अपना अगला प्रोसेस करेंगे। रोटियाँ ठंडी हो चुकी हैं। अब हमने एक ग्राइंडिंग जार ले लेना है और रोटियों को तोड़कर इस जार में डाल लेना है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हमारी ये रोटियां बनी हैं। सारी रोटियां हम एक बार में ही ग्राइंड नहीं करेंगे, पहले हम तीन रोटी इसमें डालेंगे, बाकी की तीन रोटी को हम बाद में ग्राइंड करेंगे। अगर एक साथ ही हम सारी रोटियां ग्राइंड करेंगे तो ये अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाएंगी, इसलिए थोड़ा-थोड़ा सा करके हमने इनको ग्राइंड करना है। रोटियां ग्राइंड हो चुकी हैं और एक दरदरा सा पाउडर हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब एक पैन हमने ले लेना है और पैन में डालना है तीन टेबलस्पून चीनी। तीन टेबलस्पून ही मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने ग्रेट करके लिया है। आप चाहें तो सिर्फ चीनी से भी ये मिठाई बना सकते हैं या सिर्फ गुड़ से भी ये मिठाई बना सकते हैं, लेकिन मैंने आधा गुड़ और आधा चीनी ली है। अब हाई फ्लेम पर दोनों चीज़ों को मेल्ट होने देते हैं। हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी के ही हमने इनको मेल्ट करना है। एक से डेढ़ मिनट में ही चीनी और गुड़ मेल्ट होना शुरू हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गुड़ तो लगभग सारा ही मेल्ट हो चुका है, लेकिन चीनी थोड़ी सी रहती है मेल्ट होना। अब हम इसको लगातार चलाएंगे ताकि चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। फ्लेम को मैंने इस स्टेज में मीडियम कर दिया है। अब जैसे जैसे हम इसको चलाएंगे चीनी भी पूरी तरह से पिघल जाएगी।
गुड़ और चीनी दोनों अच्छे से पिघल चुकी हैं, कैरमल बनकर तैयार हो गया है। अब ज़्यादा देर तक हमने इसको नहीं पकाना है, नहीं तो इसमें कड़वापन आ जाएगा। अब इसी स्टेज में हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। मैंने उबला हुआ दूध लिया है, आप कच्चा दूध भी डाल सकते हैं। अब लगातार चलाते हुए दूध और कैरमल को बढ़िया से मिक्स कर लेना है। हम जैसे ही कैरमल में दूध डालेंगे तो हमें लगेगा कि गुड़ और चीनी फिर से जमना शुरू हो गई हैं, लेकिन जैसे जैसे हम इसको चलाएंगे, पकाएंगे तो ये अपने आप ही दूध में घुलना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कैरामल दूध में घुलना शुरू हो गया है, दूध का कलर चेंज होने लग गया है। कैरामल दूध में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर हमने इसको और पका लेना है, थोड़ा सा गाढ़ा कर लेना है। अगर आप सिर्फ चीनी से कैरामल बना रहे हैं तो इसमें आधा चम्मच नींबू का रस डाल लें, लेकिन मैंने आधा गुड़ और आधी चीनी से कैरामल बनाया है। गुड़ की वजह से दूध अपने आप ही दानेदार हो गया है, इसलिए इसमें नींबू डालने की ज़रूरत नहीं है। दूध में हल्के से जब दाने बनेंगे तो उससे हमारी मिठाई भी दानेदार एकदम milk cake जैसी बनकर तैयार होगी। तो मैंने इसको तीन से चार मिनट तक पका लिया है, काफ़ी गाढ़ा हो गया है दूध। अब हम इसमें डालेंगे रोटी वाला पाउडर जो हमने बनाकर तैयार किया हुआ है। जैसे ही हम इसमें ये पाउडर डालेंगे तो ये साथ ही दूध को एब्जॉर्ब कर लेगा। गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम कर दिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमने ज़्यादा देर तक इसको नहीं पकाना है क्योंकि रोटी ऑलरेडी पकी हुई है। सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी हैं। अब दो चम्मच हम इसमें Desi ghee ऐड करेंगे। इस स्टेज में घी डालने से एक तो हमारी मिठाई में शाइन आएगी और दूसरा इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लगातार चलाते हुए हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो से तीन मिनट तक और पका लेना है। फ्लेम मैंने इस स्टेज में लो टू मीडियम की हुई है। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने 10 से 12 बादाम को चॉप करके लिया है, 10 से 12 काजू को चॉप करके लिया है। फ्लेवर के लिए हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स कम्प्लीटली ऑप्शनल हैं, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दें। बिना ड्राई फ्रूट्स के भी ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और एक मिनट तक इसको और हमने पका लेना है ताकि ड्राई फ्रूट्स और इलायची का बढ़िया सा फ्लेवर मिक्सचर में आ जाए। तो एक मिनट तक मैंने मिक्सचर को पका लिया है। मिक्सचर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब हम एक टिन ले लेंगे। मैंने यहाँ पर स्क्वायर शेप का टिन लिया है, अगर आपके पास राउंड शेप का है तो आप वो भी यूज़ कर सकती हैं। अब टिन में हमने एक फॉइल पेपर लगा लेना है ताकि हमें बर्फियाँ निकालने में कोई प्रॉब्लम ना आए। अब टिन में हमने सारा मिक्सचर डाल देना है और बढ़िया से इसको स्पैचुला से सेट कर देना है। बेहद ही टेस्टी डिलीशियस ये मिठाई बनकर तैयार होती है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे हो चाहे बड़े हो, सबको ये बेहद ही पसंद आने वाली है। तो मैंने बढ़िया से मिक्सचर को सेट कर दिया है। अब एक घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रखेंगे। एक घंटा हो चुका है, मिक्सचर हमारा बढ़िया से सेट हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे टिन से बाहर और इसकी बर्फियाँ कट कर लेनी है हमने। अब बर्फियाँ आप अपनी चॉइस से छोटी, बड़ी, मोटी, पतली कट कर सकती हैं।
तो लीजिए फ्रेंड्स, बर्फ़ियाँ हमारी बनकर रेडी हो चुकी हैं। आप इसको roti milk cake भी कह सकते हैं। बेहद ही दानेदार हमारी ये बर्फ़ियाँ बनी हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद ही पसंद ये recipe आने वाली है। और जब भी आप ये बर्फ़ियाँ बनाएं अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं फिर मिलूँगी एक और नई recipe के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।